नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar. एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो मैं जिस इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में आपको जानकारी दे रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो पूरा देखेगा ताकि आपको समझ में पूरी कंप्लीट बात आएगा, ठीक है। तो जितने लोग भी Lab technician से रिलेटेड, चाहे वो लैब असिस्टेंट का हो, BMLT, DMLT, तो आप जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो किन बातों का ध्यान देना है, आप पहले आप इस बात को समझिएगा। बहुत सारे लोगों का ये सवाल आ रहा था कि एग्ज़ाम पोस्टपोन होना है या फिर डेट जो है आगे बढ़ेगा या कैंसिल होगा, जैसा कुछ भी है तो ऑफिशियल वेबसाइट जो है उस पर आपको ध्यान देना है। बाकी न्यूज़ जो है इधर उधर आती रहती है, वो ठीक है, लेकिन आपको वेबसाइट पर चेक करते रहना है। अभी जो है जैसा कि ग्रुप फाइव का वैकेंसी है, अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पर ऐसी कोई जानकारी नहीं दिया गया है ग्रुप फाइव को लेकर के। और दूसरी चीज़ ये है कि आप जब तैयारी कर रहे हैं किसी भी चीज़ का, तो आपको जो डेट पहले दे रखा है उसी को सामने टारगेट रखते हुए आपको तैयारी करना है, ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो सकता है। आप इन चीज़ों पर ध्यान देंगे कि डेट चेंज होगा या डेट आगे बढ़ेगा, आप इन्हीं चीज़ों पे अपना दिमाग खर्च करेंगे तो आपका माइंड जो है डाइवर्ट होगा और आपकी जो तैयारी का स्पीड है वो कम होगा, कहीं ना कहीं इफेक्ट पड़ता है। जैसे कि आप लोग पढ़ते हैं ना, किसी भी क्रिया को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, तो इसी तरीके से ये भी एक फैक्टर है जो आपकी तैयारी को या प्रिपरेशन को प्रभावित करता है कहीं ना कहीं। इसलिए आपको इधर उधर कहीं ध्यान नहीं देना है, केवल और केवल अपनी तैयारी पर फोकस करना है। ये तो हो गया पहली चीज़। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, जो भी एमसीक्यूज़ हैं, आप लोग चाहे बुक लिए हों या फिर मेरे से एमसीक्यूज़ पढ़ रहे हों या कहीं से भी दुनिया के किसी भी कोने से एमसीक्यूज़ की तैयारी आप कर रहे हैं, ध्यान रखना केवल और केवल एमसीक्यूज़ नहीं पढ़ना है। आपको जो सिलेबस दिया गया है उस सिलेबस में से आपको टॉपिक को कवर करना है आपके बुक से, ताकि आपका पूरा सिलेबस अच्छे तरीके से प्रिपेयर्ड हो और शॉर्ट नोट्स आपको बना करके रखना है। आप केवल और केवल एमसीक्यूज पढ़ेंगे तो उसमें ऑप्शन केवल एक जो रहता है वो सही रहता है या फिर सभी ऑप्शन सही रहते हैं, इसी तरीके से क्वेश्चन बनता है। तो आपको कई दफ़ा क्या हो जाता है, केवल और केवल आप एक ऑप्शन को आपने माइंड में रखा है, वही ऑप्शन आपको रटा हुआ है और पता चले एग्जाम में तीन ऑप्शन दिए हैं और तीनों सही हैं, ऑल ऑफ एबव होना था, लेकिन आपने केवल एक ऑप्शन को याद करके गया है और ऑप्शन आप गलत करके आते हैं। तो उस बात को आपको विशेष ध्यान देना है। इसमें जो है गलतियां ना करें, ऑप्शन पूरे पढ़ना है, सवाल ध्यान से आपको पढ़ना है, ऑप्शन भी पूरे के पूरे चारों ऑप्शन आपको पढ़ना है, उसके बाद ही आपको उसका आंसर करना है। तो इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। तीसरे पॉइंट की तरफ हम चलते हैं, जो हम एमसीक्यूज़ बना रहे हैं, आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, और जिन लोगों ने पीडीएफ लिया है तो उसमें भी आपको ध्यान रखना है। मैं बहुत सारे सवाल बना करके आपको दे सकता हूं, लेकिन एक ही सवाल में से आपको समझना है कि बहुत सारे, जैसे एग्जाम्पल आप आ, कोई भी एक टेस्ट लगा रहे हैं biochemistry का, मान लो की बात प्रोटीन का टेस्ट लगा रहे हैं। अब प्रोटीन के टेस्ट में आपको ध्यान क्या देना है, पहली चीज़ तो ये प्रोटीन का टेस्ट का लगाने का उद्देश्य क्या है वो आपको पता होना चाहिए। कौन कौन से डिसीज को डायग्नोस करने के लिए हम प्रोटीन का टेस्ट परफॉर्म करेंगे, या कौन कौन सी कंडीशन में जैसे जिसको हम क्लिनिकल सिग्निफिकेंस बोलते हैं, कौन सी कंडीशन में बढ़ा हुआ आएगा, कौन सी कंडीशन में घटा हुआ आएगा, ये चीज़ आपको पहली चीज़ मालूम होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात, अब प्रोटीन के अंदर जो अब हम टेस्ट लगाएंगे, परफॉर्म करेंगे, तो उसका मेथड क्या है ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी चीज़, नॉर्मल रेंज आपको सारे टेस्ट का पता होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको क्या पता होना चाहिए, मेथड। उसके बाद जो है जो रिएजेंट आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका प्रिंसिपल आपको मालूम होना चाहिए, कौन सा रिएक्शन उसमें हो रहा है, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। क्लिनिकल सिग्निफिकेंस की मैंने बात कर दिया है, नॉर्मल रेंज की भी। अब जैसे कि मैं प्रोटीन का कोई अगर सवाल बनाऊंगा तो मैं बना करके प्रोटीन के सारी चीज़ दे सकता हूँ, मेथड का नाम पूछ सकता हूँ, उसके बाद प्रिंसिपल में से एक सवाल उठाकर पूछ सकता हूँ, रिएजेंट में से पूछ सकता हूँ, ठीक है। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता हूँ, मैं जो कवर करना रहता है मैं हर एक चीज़ से एक एक चीज़ कवर कर देता हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि हाँ इस तरीके से सवाल बनते हैं, और उसी को आपको फोकस करते हुए सारे टेस्टों का डिटेल आपको अपने बुक से तैयारी करना है। तो ये इस चीज़ के बारे में आप अलर्ट रहिएगा, केवल और केवल किसी बुक से या किसी चीज़ के एमसीक्यूज़ पर आपको डिपेंड नहीं रहना है। सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको पता होगा तभी आप आंसर कर पाएंगे। अब मुद्दे की बात, जो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं अपना अनुभव से आपको शेयर कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप ध्यान से सुनिएगा। जो एग्ज़ाम होता है उसमें किसको बेनिफिट मिलता है, ठीक है। अब जैसे कि जो फ्रेशर्स हैं जिन्होंने अभी पास आउट किया है एग्ज़ाम, चाहे BMLT का हो DMLT का हो, जो तैयारी जिन्होंने अच्छे से पढ़ा होगा उनके लिए मैं बोल रहा हूँ। तो जो अच्छे से तैयारी करके गए थे, एग्ज़ाम दिए हैं, पढ़ाई किए हैं तीन साल चाहे चार साल हो, तो उन्होंने अच्छे से अपना पूरा सिलेबस BMLT DMLT का कंप्लीट अच्छे से मन लगाकर पढ़ा है, नोट्स भी बनाया है। तो जैसे ही उनका एग्ज़ाम जो है, अब जैसे कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम आ गया, उन्होंने फॉर्म भरा, तो उनके लिए बहुत बेनिफिट होता है थ्योरिकल पार्ट, एक चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो जितने सीनियर हैं अगर वो सुन रहे हैं, जिन्होंने एग्ज़ाम निकाले बहुत साल हो गए हैं और अभी काम कर रहे हैं, कहीं पर लैब में काम कर रहे हैं, तो उनको आप जो है ये सोचते हैं कि हम सीनियर हैं, हमें बहुत कुछ आता है, प्रैक्टिकल नॉलेज हो सकता है आपको, लेकिन आप कहीं ना कहीं आप पीछे हो गए हैं थ्योरिकल पार्ट से। उस बात को आप विशेष ध्यान रखिएगा। जितने भी सीनियर हैं आप लोग ध्यान रखिए, चाहे आप दस साल से काम कर रहे हो लैब में या पाँच साल से काम कर रहे हो, बेशक आपको बहुत सारा नॉलेज है प्रैक्टिकल का, मशीनों के बारे में नॉलेज है, रिएजेंट के बारे में नॉलेज है, नॉर्मल वैल्यू आपको पता है, लेकिन जो थ्योरिकल पार्ट है वो आपका छूट चुका है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। इस बात में आपसे आगे निकल जाएंगे जूनियर, क्योंकि मैंने जब हम लोगों का जब ज्वाइनिंग हो रहा था वहाँ पर मैंने देखा सीनियर की संख्या बहुत कम थी, जूनियर की संख्या ज़्यादा थी। ऐसा क्यों हो गया? मैंने ऑब्जर्व किया, तब मैंने पाया कि जितने जूनियर जो एग्ज़ाम दे करके निकलते हैं उनको बेनिफिट मिलता है इस बात का, जो थ्योरिकल सवाल पूछे जाते हैं वो ताज़ा रहता है उनका पढ़ा हुआ, तो उनके दिमाग में याद भी रहता है, केवल उनको रिवीजन करके आगे निकलना रहता है। लेकिन आपको उनसे डबल मेहनत करना है, ठीक है। प्रैक्टिकल पार्ट आपको पता है, लेकिन थ्योरिकल पार्ट तो आप कितने साल होगा एग्जाम दिए हुए सब भूल भाल गए होंगे, लेकिन आपको डबल मेहनत करने की ज़रूरत है। उसी तरीके से जूनियर भी ध्यान रहे, आपको प्रैक्टिकल का नॉलेज बहुत कम होता है, तो इसीलिए आपको जो है प्रैक्टिकल का नॉलेज भी लेना पड़ेगा।
तभी जो है आप, तो दोनों के लिए मेहनत बराबर है, लेकिन जो सीनियर हैं उनको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। कई लोगों को जो है पिछले साल जो संविदा में है उनको दस नंबर एक्स्ट्रा दिए गए थे, बोनस मार्क्स दिए गए थे, तो उनसे उनका जो है बेनिफिट वहाँ पर मिल गया था। इस बार उनका रिजर्वेशन का सीट अलग से दिया गया है संविदा वालों का, तो वहाँ से वो लोग बेनिफिट लेते हैं। इसलिए आप जूनियर भी ध्यान रहे कि उनको बेनिफिट अलग से दिया जा रहा है, तो आपका स्थान कहाँ पर है उस बात को भी आपको फोकस करना है, मतलब उनसे भी आपको डबल मेहनत करना है। तो दोनों के लिए हो गए, मतलब दोनों बराबर हो गए, ठीक है। तो इस बात को आपको फोकस करना है, बराबर वही हो गए। अगर पिछले साल का अगर हम बात करें, पिछला जो एग्जाम हुआ था उसमें अगर दस मार्क्स एक्स्ट्रा मिल रहे थे संविदा वालों को जो सीनियर था, ठीक है, तो बात तो वही हो गई। अगर हमें बेशक हम एग्जाम पास होकर के निकल रहे हैं, हमें बहुत सारा नॉलेज है, तब भी हम उसी स्थान पर खड़े हैं, क्योंकि दस नंबर उनको एक्स्ट्रा में दिया जा रहा है। जो हमें दस नंबर उनसे ज़्यादा लाना है, उनको तो फ्री में मिल रहा है, तो हमें उनसे ज़्यादा नंबर लाना है, तो हमें ज़्यादा मेहनत भी करना पड़ेगा। तो उस बात को आपको ध्यान रखना है, इसलिए दोनों जगह बराबर है। लेकिन अगर आपको सबसे आगे निकलना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सारा नॉलेज आपको जो सिलेबस दिया गया है पूरा बुक से कंप्लीट आपको पढ़ना पड़ेगा, यही मेरा कहना है। तो यही चीज़ आपको बताना था। वीडियो कैसा लगा आपको, मेरी बातें कैसी लगी, आप ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। अपने दोस्तों में शेयर करिए अगर आप चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। फीडबैक ज़रूर दे करके जाइएगा, कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.